कुरुक्षेत्र पहुंचे राज्य सबसांसर दिपेंदर हुड़ा ने मन्ज से कहा कि पिछले नो सालों से सरकार खिलाडियों वे खेलों का सम्मान नहीं कर रही है। इन नो सालों से ना ही खिलाडियों की कोई भरती गी गई है। कुरुक्षेत्र की गाव किर्मच में आयोजित सरकल कबड़ी परत्योगिता में मुख्य अतिती के तोर पर पहुंचे राज्य सबसांसर दिपेंदर हुड़ा वे उनके साथ पूर मंतरी अशोक अरोडा विलाडवा के विधायक मेवा सिंग भी कॉंगरेस कारेकरताओं के लाख रुपई देने का मंज से एलान किया इस दोरान महिला खिलाडियों पर बोलते हुए सांसर दिपेंदर हुड़ा ने कहा इजजत की लड़ाई लड़ने के लिए दिल्ली की सड़कों पर खिलारियों को बैठना पड़ा और पुलीस द्वारा गसीता गया सरकार को पर बिजबूशन ने दिपेंदर हुड़ा का नाम लेकर कहा दिपेंदर हुड़ा महिला खिलाडियों को साथ जाकर खड़े हुए इस बात पर सांसर दिपेंदर हुड़ा ने कहा कि जब हमारी बेटिया अपने इजजत की लड़ाई लड़ेंगी हम हमेशा उनके साथ खड पूरु केंद्री मंत्री चोद्री बिरंदर सिंग के भाजपा छोड़कर कॉंगर्स में शामिल होने की अठकलोग पर जवाब देते हुए रात्य सबा सांसर दिपेंदर हुड़ा ने कहा मुपेंदर सिंग हुड़ा के नितरतव में कॉंगर्स पार्टी के पक्ष में जन्भ काई और बेरोजगारी में धकेलने वाली भाजपा सरकार ही है वहीं सांसर सुनीता दुगल ने कॉंगर्स पार्टी पर तंज कस्तों वे कहा था कि कॉंगर्स पार्टी प्रदेश अध्यक्ष अनुसूची जाती के सिर्फ नाम मात्र के लिए रखते हैं और मौजूदा प् अध्यक्ता दुगल नातार मौजश बहुत बड़ी है तो है मैं समत्ता हूं कि एक अच्छी तरीके से गाउं की चपित जिरादी ने बिल जो लोके आद्विन किया है पूरा घाउं किरमत गाउं उसके लिए बढ़ाई आधा रहे हैं गाउं को बढ़ाई तर दिपेंदर कि एसा लज़ रहा है विजेपी का टारेक्ट नापूद कर रहे हैं कि विरंदे चंदी कंदर चेंड़ सकते हैं बढ़ाल यह निरूर हम करे सकते हैं कि हर्याना में बुड़ा साब के नेति तुम्हें कोंगेस्पार्टी के पक्ष्ट में लोग की जनबावना की लेर सब्सक्ष्ट करागंअ सब्सक्याद कर तके हैं और कॉंगरेस्पार्टी अब इस बात का देवाब होई देए अधियों के अधियों के अंदर पिछले नौ साल से इसने खिराडियों का और फेलों का जो सम्मान करना जाहिए वो सम्मान नहीं किया अधिक आपमान करना काम किया आज वराजनेतिक कारिक्रम नहीं इसने राजनेतिक बात तो नहीं लेकिन खेलों के बात पारे में इदना हम जरूर कहना चाहते हैं गृपस्ट के नाते क्या कारते सारे नोसाल हो गए खिराडियों की भरती रुकिए और ना भरती करी जो मदक लाओ पत्पाओ की नीटी पर हर्याना चलाता जिसने अर्याना खिराडियों का संवान पर पूरे विष्ष पजल के हिंदुस्तान का गौरश बढ़ानाय अकाम हमारे खिराडियों कर्ता सरकारन ने भंद पर गिंद बढ़िया सरकर का एक भी खिलाड पॉठीक की एक भी खिलाडी को कहीं कोई नहुत्थी पत्रमेकोई संतने पाध करें संतने प्रच पर देखें। है पूरी दुनिया के इंदर रिवाज देकर हमारी पेटियों को अपनी इक्ठी की रवाःता हैं उनको पसीबा जा रहा था में milksh producing थे महुं बुढा डुन में सब्सक्तम करें. हमारी tablet आपना medal लेकर उनकों घंगा में, निये हरीहां में, censustermbek में ऩोग आज सदूंद के मणुझा लेकर यृट मれ width में मेहाने के लिए घंग्तिता आपकी ठाम करेंए. किसी के मुँपे एक सम्स नहीं आए कि आप इन मेडलों को बहाओ, आपको इस देशन नहाय दिलाएंगे, वो अपनी इजय की लाहे ज़र रही थी, वो केवल अपनी दुप की बात यह है, कि आज पुरे देश को ऐसी सरकार ने जो आपमानिस करना काम केवल उनको नहीं, ऐसा जाती के नाम पर, दर्म के नाम पर जो पांटमे का प्रयास रुके थे, एक खेल ऐसा है, जिसमें घिलारी ना कोई जाती देखता ना कोई धर्म देखता, बलगी एक भायर्टी में एक मगर से वाली थी पीकर, एक खेल की और खिलारी की बावना को उप्रास उतरता है, यह जाती हो दर्म से उपर उखता चलता है रंतु साथियों इस देश और प्रदेश के अंदर ऐसी सरकारे हैं जो आज भी जाती हो डर्म के नाम पर भाटती है ठीक कहाता मेवा सिंगी ने एक प्रटावपा ऐसी थी कि पद लाओं पदक लाओं और पद पाओं लाडियों को डिय सब्सक्राइब तक ही न्युक्तियां की जी जाती थी जब जोद्री वपिंदर जिंग उटा की सरकार थी रंतु ये सरकार जो बदक लेके आते थे उनको किस प्रतार से पमानित दिली के अंदर किया गया किस प्रतार से अर्याना पर्देश का खेल मंत्री एक पोर्ट के थी पार नहीं लेंगे साथीओ किस प्रकार की सरकारा अंकार से वरी सरकार रही जान जरूर जरूर किए कि बिर से वही सरिकार लाए यो खिराणी को अपना प्रद लाने पर प्रद दिया करती थी रत्यों दुर्वागेर सात्यों आज हमारे परतेश और देश का क्या जोजगार नाम मिलने की वज़े से आज हो हमारे खेलाडी जो प्रेट रदिवा दिखाते थे जो खेल के अंदर जोन पत्र खिलाते थे आज साथियों उनको जोजगार नाम मिलने की वज़े से आज वो देश से प्लाइन करने पर इंपूर हुए आज स्रकार की घंद मीतियों की वज़े से नशे की तरफ चले वहाँ साथियों आने वरिक स्रकार मिस्टी प्रूप से आपके सहयोग से आप लोगों की बनेगी कोहर स्पार्टी की बनेगी उड़ा साफ उकेवन्पी होगे मैं बाहित बिनदी को बताना का हुआ कि किरमच गाउं के लोगों में आपके हर संगर्ष में आपके साथी रहे सयोगी रहे और चुनाओं में भी बारी मतों से यहां से आपके पर्ट्यासी बारी अशोग रवा मेरे को मैं आपको भाई कह दाओ मेरे को इनों ने बारी मतों से खताया आज भी पूरा किरमच गाउं आपके साथ है आपके दाप रहेगा आपका पुने में यहां पहुचने पर और जो हमारे दूसरे लके से नहमान आए दूसरे जिले से आए और खिलारियों का भी आप पहुचने पर स्वागत करता